बंगाल मिरर प्राइम टाइम पर देखे खबरे फटाफट अब चंद मिंटों में जाने शिर्पाँचल का हाल आएए शुरू करते हैं आज की खबरों के साथ आसन सोल के पूर्व मेर और भाश्पानेता जितिंद्र तिवारिया जमुडिया के केंदा इलाके में पहुंची और वहां पर हाल ही में हुए धसान परभावी छित्र का दौरा क्या और वहां के लोगों से बात चीत कर उनकी परिशानियों को जानने की कोशिश की उन्होंने परशासन से पुररवास की मांग की जितिंद्र तिवारी ने पत्रकारों से बात करते हुए टीमसी नेताओ पर निशाना साधते हुए कहा के यहां लोग देहशत में जीने को मजबूर है क्योंकि यहां आवज्यानिक तरीके से कोईला निकाला जाता है साथी आरोप लगाय के जादा तर पैच के मालिक जीमसी के नेता है इसलिए इन पर कोई कारवाई नहीं होती उन्होंने कहा के यह बड़े अफसोस की बात है कि जब भी किसी छित्र में इस तरहा की घटना होती है तो ग्राम पंचायत पंचायत समेती जिला परीशत सब चुप हो जाते हैं विध परवाज देना होगा इसके लिए जितनी लंबी लड़ाई लड़ने की जरूरत है वो तैयार है खुप है सब्सक्राइब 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 पुलिस की कारवाई के बाद भी फरसी लोटरी का कारोबार थम नहीं रहा है फरसी लोटरी के खलाफ पुलिस ने फिर अभियान चलाया अमबाला के बन बहाल फाड़ी पुलिस ने विभिन इलाकों में च्छाप इमारी की विभिन लोटरी दुकानों में तलाशी ली गए अंडाल पांडेश्वर विभिन इलाकों में फरसी लोटरी टिकट की बिकरी बढ़ गई है वैधर लोटरी टिकट की आड़ में ये अविध धंदा चल रहा है इसमें कई बड़ी हस्तियों के शामिल होने की भी खबर है आसन सोल के विभिन हिस्सों में फरसी लोटरी का कारोबार धडलने से चल रह कोलकाता में दस सुत्री मांगो के समर्थन में जूनियर डॉक्टर पिछले कई दिनों से अंशन पर है आज जूनियर डॉक्टरों के साथ मुख्यमंत्री मम्ता बैनर जी की बैठक है इस बैठक से ये बात साफ होगी कि जूनियर डॉक्टर अपना अंशन समाप्त करते हैं य वो कुछ दिनों के लिए घर आए हैं लेकिन फिर वापस जाएंगे क्योंकि उनके जो दोस्त कोलकाता में आमरान अंशन कर रहे हैं उनके साथ निभाने के लिए वो फिर से जाएंगे। जूनियर डॉक्टरों की ये दस मांगे मानी नहीं जाती तब तक उनका आंदोलन जारी रहेगा और वो भी इस आंदोलन का हिस्सा बने रहेंगे। उन्होंने साफ कहा के जूनियर डॉक्टर अपनी मांगों पर कायम है और आने वाले समय में जरूरत पड़ी तो और लंबे आंदोलन के लिए भी तयार है आये सुनते हैं क्या कहा। तरा जाबेन एबउं एई समस्यार आशू समाधान हवे एई आशारेखी आउपर जाबो आउपर जिताल जाबे। येवं पाखिटा तो सर कारेर पुरोपोरी सदिच्छारो भुनिर भर कत छे। आमरा तो दिर्भोदिन दुरी सदिच्छा देखी जाच्छी इजे कीभा सितफा दावी आम रागे कोरे छिला तार चारे भूंग 5 नम्बर जे पॉयंट ताके भांगले पर देखते बावेल एग गुले बेशीरी भागी सुप्रिम कोरे डाइडेक्टिव आर प्रिंसिपाल हिल्स सेगेटरी के स्वड़न अटाव अमादे किन्तु ओई 5 नम्बर जे छिलो जे दावी गुली राखा होए छे शेगुली नैज्जो दावी मुख्योंत्री भामता बंद भाध्धाए जह होन फोने बार्तालाप कोरे छें ताह होन तिनियो बोले छें ज होन विरोध नहीं तरह मने तिनियों एटा मानते बात्थ होए छें जी दौस्दोपाद आभी नैज्जो दावी काची यह दौस्दोपाद आभी था कोई पहले कुछ दिन तो पानी मिला लेकिन उसके बाद से घर के नल में पानी क्या पूरती नहीं हो रही है बार बार पारशत को कहा गया लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ इसलिए पारशत को सामने पाकर अपना विरोध जताया पारशत ने कहा के इलाके में पानी की समस्या है जिसके समधान का परियास क्या जा रहा है बोरो चेर्मिन चैतन ये माजी ने कहा कि मेर ने निर्देश दिया है टिंडर किया जाएगा जल्द ही समस्या का समधान होगा असन्सूल रेलवे स्टेशन के टैक्सी स्टांड के टैक्सी चालको ने आज असन्सूल रेलवे स्टेशन पर विरोध परदशन के इनका कहना है कि यहां के टैक्सी चालक लगभग 50 वर्षों से आसन्सूल रेलवे स्टेशन पर टैक्सी चला रहे हैं यातरी सेवा परदान कर रहे हैं उन्होंने कहा कि 1995 तक उन्होंने सीधे रेलवे को फीस जमा भी की है लेकिन अब रेलवे यहां पर किसी छेकेदार को तैनात कर रहा है जो टैक्सी चालक नहीं होने देंगे वो रेलवे को पैसा देने को रासी है लेकिन वो किसी ठेकेदार को पैसा नहीं देंगे इस बारे में INTT UC नेता मनुज जादव ने कहा टैकसी स्टैंड को हटाने का शर्यंत्र क्या जा रहा है मोके पर पहुँचे IronTT UC नेता राजोल वालिया ने कहा कि यहां बहुत पहले से टैकसी स्टैंड है तो बड़े पैमाने पर आंदोलन क्या जाएगा रेलवे के कुछ अधिकारी कुछ दलाल किस्म के लोगों के साथ मिलकर टैक्सी स्टैंड को हतियाने की कोशिश कर रहे हैं यह पार्थी गोईपान नहीं जावा तो एक्ता ही भरोसा चीलो से चीलो टैक्सी तो बैपटता होच्चे टैक्सी हस्तितो एखने रेल पर सासन मुची दिर्पे चाहिएचे एटा कॉलोगीन सम्भम ने पूरो भारत वर्स से जेखने आपनी जावें देखमें टैक्सी गुल एटा लिस्टेट जगाडी कुल आचे तो बैपटता होच्चे रेल किछू लोग के प्याई नी भावें रेल जैसे जोर देवस्ति कोरें जोबी पार्किंग देवर चेस्टा कोरें क्यामी एटा आलाउट कोरो विक्री कोरो जागा कही कोरो सब चोलबेना कैनो बैपटता ह माहामाठी मालू सब्सक्राइबा जैने तुमी जोडि मालूस माहरत नीती ज़त लागो करो किन्तो आम नाखिंग बो Manuel जैक्ति को तो यूठोने आम आपें आखने को बार बार जैसे भोलेशिक तो यह ङ celaनी गख.. बनातोगुंती के गिंदुए टेक्सिस्टेन, तुमीं तेक्सिस्टेन के उच्छे की कोरें, कुट्ते बारो, तुमीन सम्मालाव ताकार चोनने, तुमी थे बंदे अच्छे को ले, गिंतुप अपना थे लोगें सोगें बहुते मिदिना, जेश्चे भाड़ो, तुमी वेस्ट बिंगोल आई सीटी स्कूल कोडिनेटर विलफियर संगठन के पशिम बर्दमान जुला शाखा प्रतिनिती मंडल ने आसल सोल के सुकांत मैदान इलाके में इस्तिथ डी आई कारियाले में पहुँचकर डी आई सुनीती सामपोई को सम्मानित किया डी आई को गुलदस्ता देकर और मुँ मीठा कर उनको सम्मानित किया इस बारे में नरसमुंदा जन कल्यान समेती हाई स्कूल के आई सीटी टीच बेहत कम वैतन पर नौकरी कर रहें थी दोहजार चौबिस तक ICT टीचर ने बेहत कम वैतन पर नौकरी की लेकिन पिछले बंगाल बजट में मुख्यमंतरी मम्ता बैनरची दौार ICT टीचरों के वैतन में वृध्धी की के जिससे के अब किसी ICT टीचर को सर्वच 25,000 मिल रहे जिससे उनको काफी खुशी हुई और इसलिए आज उन्होंने यहां आकर डी आई सुनी थी सामपोई और उनके करमचारियों को धन्यवाद दिया आसन सोल लगंडिगम के वाड नमबर 95 के बनपूर नवगाटी साधू बथान इलाके में सड़क की खराब इस्तिती के कारण लाके के लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है एक हाथसे में एक वैक्ति का पैर तूट गया ऐसी खराब सड़क के कारण अगर कोई बिमार हो जाये तो अमबूलेंस भी नहीं आ सकती उन्हों ने इसके शिकायत कई बार अस्थानिय पारशद से की लेकिन कुछ ही नहीं हुआ बोरो चेर्मेन शिवनंद बौरी ने कहा के वाट की पारशद संध्या दास उस सड़क के संबंध में पहले ही एडीडिये को कागजात सौप चुकी है एडीडिये ने सड़क की मरंबत कराने का वादा किया है आसनसूल जिसल अस्पताल में दो हज़ार पच्चीस में हज पर जानेवाले यातियों की आज मेडिकल जाच की गए सरकारी डॉक्टर द्वारा हच पर जाने वाले वैक्तियों की मेडिकल जाच की गए तो हजार पचीस में पशिम बर्दमान जिले से 150 के करीब यातरी हच की यातरा पर जाएंगे आज उन सभी वैक्तियों की मेडिकल जाच की गए इसीजी बलड शुगर बलड प्रेशर सहीद विभी ने परकार की जाच की गए इस बारे में हज कॉडिनेशन कमेटी के सदस ने बताया के आगामी 24 तारीख को हज पर जाने वाले वैक्तियों को एडियेम कारियाले पहुचना होगा और उन्हें किन कागजातों को लेकर जाना होगा इसकी जानकारी दी जाएगी कोईला माफ्याओं पर नकेल कसने की मांग करती हुए भारती जनता पाठी दुआरा आज बारा बनी थाना के सामने परदशन किया गया भाजपा जिलाधी अक्षबपा चैटर जी के नेतरुत में कारिकरता जुलूस लेकर थाने तक गये आपको बता दे कि कल ही बारा बनी विधानसबा चैटर के भटाश कोलेरी एलाके में एक हाथसा हो गया था जिसमें दो यूवकों की मौध हो गई थी इसके लिए कोईला माफियाओं को जिम्मेदार ठहराते भे भारते जंदापाटी दोआरा थाने के सामने विरोध परदर्शन किया गया भाजपा प्रतिनिथी मंडल थाना परभारी से मिला और मांगे रखी भाजपा जिलाधियक्षब पपा चैटर जी ने कहा कि अवेध कोईला उद्धखनन को रोकने और कोईला माफियाओं को गिरफतार करनी की मांग की गई सुने क्या कह रहे हैं भाचपा जिला धियक्ष आसनसोल दुर्गपूर पुलीस कमिशनर रेट दुआरा पुलीस लाइन में पुलीस स्मृत्ति दिवस पर शर्धांजली कारिकरम का आयोजन किया गया पुलीस कमिशनर सुनेल कुमार चौतरी के नेतरित में पुलीस अधिकारियों ने यहां शर्धांजली दी शहीद बेदी पर शरधा सुमन अर्पित कर शहीद जवानों को शर्धांजली दिया उसके बाद शहीदों की याद में दो मिनट का मौन रखा गया यहां प्रेड के सलामी भी ली गई मोके पर DCP डॉक्टर अरविंद आनद DCP PVG सतीश समेत अन्य पुलीस अधिकारी उपस दिते पुलीस स्मृति दिवस 21 अक्तूबर को क्यों मनाया जाता है तो आपको बता दे 21 अक्तूबर 1969 को भारती जवानों का एक समू अकसाई चिन के होट स्प्रिंक्स में तोही मिशन पर था पुलीस समू पर चीनी सेना ने घात लगा कर हमला किया बिना किसी जैतावनी के भारते पुलीस कर्मी उपर गोलीबारी के जिसमें कई पुलीस कर्मी शहीद हो गए उनके शव 23 दिन बाद 13 नवंबर 1969 को लोटाए गए बंगाल मिरर न्यूस देखने के लिए सभी दर्शकों को धन्यवाद आप हमें अपने सुझाओ दे सकते हैं हमारे वटसप नमबर पर हमारा नमबर है 7047958258 हमारा दूसरा नमबर है 7908186164 कृपया हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें